हेलो दोस्तों, Nifty IT, metal, pharma और Nifty 50 ऑल टाइम हाई पे, क्या अब Budget से पहले BUBBLE BURST होगा? ध्यान से वीडियो को देखना, 10 से 12 मिनट का वीडियो बनाएंगे। फंडामेंटली और टेक्निकल के बेसिस पे क्या मार्केट में Profit बुकिंग आ सकती है Budget से पहले, या फिर 25,000 की तैयारी होगी होगी कि सिर्फ आपको ट्रैप किया जा रहा है। शुरू करते हैं Nifty से और उसके बाद में बैंक Nifty की बात करेंगे। आज के लिए क्या डिस्कशन था, आपको वीडियो देखना चाहिए। सेंसेक्स में एक ग्लिच आया आज जो आपको समझना जरूरी है। ब्रोकरेज कंपनी जो भी बड़ा जहां पे आपका डीमेट अकाउंट होंगे उनके नाम क्या लेने, और ग्लिच इतना खतरनाक था कि आपके पुट साइड के प्रीमियम तो नहीं गिर रहे हैं पर कॉल साइड के प्रीमियम भाग रहे हैं और उल्टे सीधे हैंग हो गया, उल्टे सीधे टाइम पे ऑर्डर आपके प्लेस हो रहे थे। बहुत सारे लोगों के साथ इशू आया, मेरे को व्हाट्सएप भी आ रहे थे आप में से ही, बट एनीवेज ये चलता रहता है। मूव आया और लोगों का पैसा भी बना होगा इस ग्लिच की वजह से। आपका 46 रुपीस का प्रीमियम 800 रुपए तक गया था मॉर्निंग में, बट हम जीरो हीरो करते नहीं है और करंट वीक की एक्सपायरी में किसी भी स्टॉक में अवॉइड करते हैं ट्रेड करना जब हमारी डायरेक्शन क्लियर ना हो। बैंक Nifty और Nifty के लिए हमने डिस्कस किया था आज अपसाइड में जब आज का हाई लगा था 52,798 के आसपास कि आज का हाई लग चुका है, नेगेटिव हो सकती है या साइडवेज रह सकती है। अपसाइड से इसने उतना ही बड़ा फॉल दे दिया जहां से राइज शुरू करा था, 278 के आसपास क्लोज आया है सेटलमेंट के बाद का। और जैसी कैंडल कल इसने अपसाइड के लिए बनाई थी, सेम वैसी ही नेगेटिव कैंडल डाउन साइड के लिए बना दी। फाइनेंशियल सेक्टर स्ट्रेस में है, बिल्कुल है। गाइस एक छोटी सी अनाउंसमेंट, नेक्स्ट संडे को एक WEBINAR कर रहा हूं। फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसका नाम है secret scalping formula. High accuracy के साथ में आप लोगों को सिखाने जा रहा हूं WEBINAR में। प्रॉपर कैलकुलेशन है Magical Levels के साथ में। scalping बोलना मेरे लिए इजी है, वैसे आपको वहां से ट्रेंडिंग ट्रेड भी मिलते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हो फ्री टेलीग्राम चैनल, वहीं पे ही WEBINAR का लिंक आएगा। आप यार इंडिपेंडेंट होके ट्रेड करो तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना। देखो बैंक Nifty का जो आपको कैंडल देखने को मिल रही है, ये कैंडल आपको क्या शो कर रही है? जहां से मार्केट ने शुरू करी अपनी जर्नी वहीं पे ही क्लोज कर दिया। ऑलमोस्ट नेगेटिविटी है, प्रेशर बढ़ रहा है, फाइनेंशियल सेक्टर थोड़ा सा स्ट्रेस में है अभी फिलहाल के लिए बिफोर Budget। तो हो सकता है स्ट्रेस नेक्स्ट वीक जारी रहे। 52,000 की एक सपोर्ट है मार्केट के लिए, अगर इसको ब्रेक करेगी तो आपके लिए सेवन टू एट हंड्रेड की और डाउन साइड के लिए रैली देखने को मिल सकती है 51,780 के लेवल को ब्रेक करने के बाद में। ये डाउन साइड के लिए पॉसिबिलिटी है।
और अपसाइड के लिए अगर छोटा मोटा मूव आया भी तो आप वही है कि 52,500 के ऊपर 800 तक का मैक्सिमम ट्रेड, ट्रेड प्लान कर सकते हो, इससे ज़्यादा की और कोई स्ट्रेंथ है नहीं, और वो भी बहुत मुश्किल है। गैप डाउन ओपन हो जाता है 52,100 के आसपास, तो अगले चार दिन सिर्फ सेलिंग के होंगे। Nifty में आपको एक चीज देखनी चाहिए, Nifty से पहले मैं गाइस ये टीसीएस की बात कर लेते हैं, बहुत जरूरी है। टीसीएस का रिजल्ट आया था कल, नेगेटिव रिजल्ट था, जिसके सीईओ भी कंपनी के बोले कि हमारी ग्रोथ वो नहीं है जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो आप सोचो उसके बाद में कोई स्टॉक आपका दो सौ रुपये भाग जाता है। हालांकि मैंने आपके साथ में शेयर किया था कि रिजल्ट के बेसिस पे नहीं, हम लेवल्स के बेसिस पे ट्रेड करेंगे। अगर 4000 के ऊपर ट्रेड प्लान करता है, शुरू करता है trading, तो अपसाइड के लिए मोमेंटम बन सकता है। सौ डेढ़ सौ रुपए की रैली आपको देखने को मिल जाएगी। तीन से चार परसेंट का हम एक्सपेक्ट कर रहे थे मूव, इसने पाँच से छह परसेंट का मूव यहां से अपसाइड के लिए दे दिया। कल का लाइव सेशन आप अगर आपने मिस किया हो तो आपकी गलती है, मेरी कोई गलती नहीं है। जहां पे हमने शेयर किया था कि 4000 के ऊपर हम अपसाइड के लिए देखेंगे, जो मार्केट का क्लोज है आज का उसके नीचे अगर ट्रेड करेगा तो हम डाउन साइड के लिए सोच सकते हैं। अब बात कर लेते हैं Nifty की, जिसमें 24,529 तक हमारा टारगेट था कि 529 तक जा सकता है। एक टारगेट होता है 529 जो हमने निकाला था एज पर levels. हालांकि मार्केट ने जो सेटलमेंट का बाद का क्लोज दिया है वो 502 के आसपास दिया है, बट डेली जब मार्केट ओपन होती है एक रेंज निकल के आती है कि मार्केट का अप साइड में अगर मूव आता है तो कहां तक आ सकता है और फॉल करती है तो कहां तक का फॉल बन सकता है। 543 के आसपास अगर एग्जॉस्ट होता है, मैंने आपको सेम टाइम पे डिस्कस किया, हालांकि उस टाइम पे मार्केट चल रही थी एग्जैक्ट टॉप पे 590 के आसपास, कि गाइस मेरे को पता है, टेलीग्राम पे अपडेट किया, मैसेज देख लेना कि मेरे को पता है, I know कि मार्केट अभी 24,590 के आसपास चल रही है, पर आज का मैक्सिमम हाई बन सकता था 24,543, और अगर अपसाइड में सस्टेन हो गई तो जितनी रैली आई है उसकी 50% और अपसाइड के लिए बढ़ जाएगी, तो वो बात की बात है, जितना मूव बनता नहीं था एक्चुअली Nifty में इसके ऊपर का। फिर उसके बाद मार्केट ने सडनली 600 से लेके 480 तक का डिब्बे लगाया और क्लोज कर दिया है 500 के आसपास। अब नेक्स्ट क्या मूव बन सकता है, ये ब्रेकआउट देख के आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अपसाइड के लिए और रैली बढ़ सकती है। बैंक Nifty सपोर्ट नहीं कर रहा है, Nifty आईटी के जो अपसाइड का मूव आया because of that Nifty 50 ने भी अपसाइड के लिए ब्रेकआउट दिया। अब इस ब्रेकआउट के बेसिस पे अगर हमें अपसाइड के लिए ट्रेड करना हो तो हमारे लिए लेवल निकल के आता है 24,620 के आसपास का। अ, सब कुछ सिखा रखा है मास्टर गाइड सीरीज में कि हायर लेवल पे कैसे निकल के आते हैं हमारे नेक्स्ट levels. ठीक है, ऑल टाइम हाई पे तो कुछ है नहीं आपके पास में रेफरेंस। कैसे आप, मैंने बोला कि 529 जा सकती है मार्केट, कैसे पहले कहा था कि 430 के आसपास मार्केट आ सकती है, कैसे ये लेवल निकल के आया था 24,340 के आसपास मार्केट का हर्डल निकल के आता है मैक्सिमम। ब्रेकआउट दिया है तो अब नेक्स्ट लेवल एक निकल के आ रहा है 24,620 के आसपास का।
अगर यहां पे मार्केट आती है, सस्टेन होती है इसके ऊपर, तो जो फाइनल टारगेट रह सकता है वो है 24,850 का मार्केट का। अगर अपसाइड के लिए मोमेंटम शुरू करती है, बैंक Nifty ने सपोर्ट किया हमारे Nifty को भी, तब ये पॉसिबल है। आइदर फेक ब्रेकआउट इसको कंसीडर कर सकते हैं अगर मार्केट मंडे को बाई चांस की बात है, जिसके चांसेस बहुत कम है, Nifty ने गैप अप का सिनेरियो बना रखा है कि गैप अप होना है इसको, गैप डाउन होता है अगर 24,430 के आसपास कोई ट्रेड नहीं बनता है, मंडे के लिए बोल रहा हूं। वीकेंड की बात करूं तो ये रेंज रहेगी नेक्स्ट वीक की 24,850 से लेके डाउन साइड में 23,680 तक। अब डाउन साइड में 680 क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि 3 से 4% का जो कंसीडर कर रहे हैं वो लेवल है 23,680 के आसपास, क्योंकि 4% का जो हेल्दी करेक्शन है अगर बजट से पहले आता है तो हो सकता है एक्सपायरी हमारी 25,000 की रेंज में हो, जिसकी पॉसिबिलिटी बनती है। नेक्स्ट वीक की रेंज आपके लिए 1200 पॉइंट की है, मतलब 1200 पॉइंट के बीच में रह सकती है मार्केट, 24,850 से लेके डाउन साइड में 23,680, 1200 1100 पॉइंट यही रेंज निकल के आती है। ऑप्शन बायर के लिए हिसाब से अगर आप देखोगे तो आपको ऑप्शन सेलर का डाटा देखना जरूरी है। ओआई में चेंज क्या क्या हुए हैं वो आपको देखना जरूरी है। चेंज ये हुए हैं, हुए हैं कि 24,500 के आसपास कॉल सेल कर रखी है अच्छी खासी, और ओवरऑल मोमेंटम बेरिश बना के गए हैं। ओपन इंटरेस्ट की अगर आप बात करोगे तो ओपन इंटरेस्ट में 24,500 पे इक्वल बायर एंड सेलर हैं, यानी कि फ्लैट ओपन होने के बाद में मार्केट डायरेक्शन मूव देगी। गाइज ये डेली आपके साथ शेयर करता हूं और आपके काम आता होगा। कल भी कहा था कि 24,500 के आसपास बहुत माल है मार्केट के लिए, हो सकता है ट्रैप करने के लिए यहां तक जाने की कोशिश करे। बिल्कुल मार्केट आई। अब ज्यादा माल कहां पे है, 25,000 बहुत दूर है, 25,000 पे इतने दूर पे पोजीशन क्रिएट करना तो इजी है, वो सेफ गेम करने वाले करते हैं। मेन माल कहां पड़ा है मार्केट के लिए, मंडे के लिए और नेक्स्ट वीक के लिए ये है। असली स्टॉप लॉसेस कहां पे है, 24,400 पे, यहां ट्रैप करने के लिए जरूर आएगी मार्केट। 300 पे स्टॉप लॉसेस हैं, अच्छा खासा ट्रैप करने के लिए आ सकती है मार्केट। उसके बाद में फिर वोलेटिलिटी क्रिएट करके देन 24,000, यहां पे अच्छा खासा माल है मार्केट को नेक्स्ट वीक खाने के लिए। वोलेटिलिटी हाई रहेगी नेक्स्ट वीक, ऑप्शन बायर के लिए शायद बढ़िया रहेगा। अगर आप प्लान करते हो मंडे को मार्केट के ओपन होने के बाद में हायर स्ट्राइक प्राइस पे कोई भी ट्रेड, तो कोशिश करो हेज करने की, 25,000 की भी बाई करो और डाउन साइड में अगर आप लेते हो तो आपका शायद इरोजन कम लगेगा। लास्ट वीक भी शेयर किया था कि बजट से पहले कैसे ट्रेड कर सकते हैं, नेक्स्ट वीक में भी वो प्लान एक्टिव कर सकते हो आप। आपको जो टाइम डीके लगता है वो बच जाएगा आपका। क्यों बच जाएगा? बजट आते आते इंडिया विक्स ऊपर जाता जाएगा। जैसे ही इंडिया विक्स ऊपर आएगा आपके प्रीमियम की वैल्यू बढ़ना शुरू होगी, वोलेटिलिटी मार्केट में बढ़ेगी। वोलेटिलिटी क्यों बढ़ेगी? क्योंकि प्रीमियम के प्राइस ऐसे थोड़ी कर सकते कि अभी दस रुपए का है सीधा चालीस रुपए कर दिया, उसके लिए ऊपर नीचे करना पड़ेगा। जब ये अप एंड डाउन आएगा उसमें ऑप्शन बायर को पता होना चाहिए कि मेरे को किस डायरेक्शन में क्यों ट्रेड लेना है। मिड कैप को अगर आप देखो, मिड कैप बढ़िया कंट्रोल में चल रहा है बहुत अच्छे से। ट्रेंड लाइन डाल के देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा पूरा रिस्पेक्ट कर रहा है। जैसे ही कल इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया था, सडन रिवर्सल आया था 63 EMA की सपोर्ट लेके डे के चार्ट पे। जब फॉल आ रहा था 12,180 के आसपास से ही रिवर्सल आया। हालांकि इसका लो लगा था 12,150 के आसपास, बट 63 EMA को टेस्ट करके इमीडिएटली रिवर्सल आया था और अपसाइड में क्लोज भी इसने 390 के ऊपर किया था। 370 वैसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अपसाइड में रेजिस्टेंस का काम कर रहा था 12,430, आज उसको ब्रेक करके क्लोज दिया है। कैंडल बेशक नेगेटिव है पर ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर मंडे को इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ट्रेड शुरू करता है, यानी कि 410 के नीचे या 400 के नीचे ट्रेड करना शुरू करता है, तो ही आपके लिए फिर नेगेटिव मंडे रह सकता है बढ़िया वाला, तो आपको हो सकता है कि फिर से 12,200 तक के लेवल दिखा दे। So guys, next week webinar join करने के लिए डिस्क्रिप्शन में फ्री टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना और मेन जो चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ मैं अपने levels वगैरह शेयर करता रहता हूँ। Thank you so much for watching, bye bye, take care.